BIHAR SHIKSHAK BAHALI को लेकर बड़ी खबर के साथ मैं नीरज एक बार फिर आपके साथ। बड़ी खबर हम आपको दे दें, दिसंबर CTET अभ्यर्थियों के केस में शिक्षा विभाग ने अब सीए दाखिल कर दिया है। आपको बता दें कि 21 सितंबर को बड़ी सुनवाई है और सुनवाई से पहले आज सीए दाखिल हुआ है। संध्या में सीए अधिवक्ता को मिला और अधिवक्ता के हवाले से खबर हम आपको दे रहे हैं कि सीए दिसंबर CTET केस में दाखिल हुआ है। अधिवक्ता के हवाले से खबर हम आपको बड़ी खबर दे दें कि सीए दाखिल हुआ है और सीए दाखिल होने के बाद 21 सितंबर को बड़ी सुनवाई आपको पटना हाई कोर्ट में देखने को मिलेगी। SHIKSHA SUDHAR रोजगार के अधिवक्ता द्वारा सीए मिलने की पुष्टि की गई है और अब दिसंबर CTET अभ्यर्थियों के केस में बड़ी सुनवाई। दिसंबर CTET अभ्यर्थी संशय में थे, साथ में अन्य अभ्यर्थी भी संशय में थे क्योंकि पटना हाई कोर्ट में अभी तक सीए शिक्षा विभाग की उदासीन रवैये के कारण अभी तक सीए दाखिल नहीं हुआ था, पर SHIKSHA SUDHAR रोजगार की बड़ी पहल के बाद ये संभव हुआ है। हमने शिक्षा विभाग पर दबाव बनाया इस संबंध में कि सीए जल्द से जल्द दाखिल हो और शिक्षा के बड़े अधिकारियों को कई ज्ञापन भी भेजे गए और अब बड़ी खुशखबरी हम आपको दे दें कि सीए दाखिल हुआ और सीए दाखिल होने के बाद आपको बड़ी सुनवाई देखने को मिलेगी। SHIKSHA SUDHAR रोजगार के बड़े प्रयास के बाद सीए अब हाई कोर्ट पटना के CTET दिसंबर केस में दाखिल हो गया और अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर हो सकती है। आपको बता दें कि 21 सितंबर 2020 को बड़ी सुनवाई है और सुनवाई में बड़े वकील, सात बड़े वकील SHIKSHA SUDHAR रोजगार की तरफ से दिसंबर CTET अभ्यर्थियों की तरफ से पटना हाई कोर्ट में इस सुनवाई में अपना पक्ष रखेंगे और दिसंबर CTET अभ्यर्थियों का मुद्दा बहुत ही ज्वलंत है और 100% जीत मिलने की संभावना है। अगर शिक्षा विभाग सीए दायर नहीं करती तो अब बड़ा आंदोलन SHIKSHA SUDHAR रोजगार के बैनर तले होता और शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारियों तक हमने ये खबर पहुंचवाई और साफ तौर से ये बात रखी कि अगर सीए दायर नहीं हुआ तो बड़ा आंदोलन होगा, इसके जिम्मेवार शिक्षा विभाग के उच्च अधिकारी होंगे। उदासीन रवैये को हमने ख़त्म करने को बड़ी बात कही थी और आज सीए दायर हुआ केस में। आपको हम बता दें कि सात बड़े वकीलों के साथ SHIKSHA SUDHAR रोजगार का बड़ा केस और जल्द ही बड़ी सुनवाई 21 सितंबर 2020 को ये सुनवाई होगी। आज 18 सितंबर 2020 को संध्या में सीए दाखिल हुआ है। वकील के हवाले से बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं।
हम खड़े हैं डीएम ऑफिस के सामने और हमारे साथ है प्रशांत जी जो CTET उत्तीर्ण अभ्यर्थी हैं दिसंबर।
ऐसे में जिन अभ्यर्थियों ने कठिन प्रयास किया, लगातार शिक्षा विभाग और उच्च अधिकारियों तक ज्ञापन दिया, लाठियां खाई हैं पुलिस की। आप देख सकते हैं मुख्यमंत्री से जब मिलने गए थे अभ्यर्थी तो लाठी मिली मुख्यमंत्री के आवास पर। आप देख सकते हैं अभ्यर्थी को, और ऐसे में अभ्यर्थी घबराए नहीं, एक एक लाठी का बदला लिया जाएगा। इस कुरीति भरी नीतियों के खिलाफ SHIKSHA SUDHAR रोजगार के बैनर तले अभ्यर्थी एक है और वो चाहे पहले से BTET CTET पास अभ्यर्थी हों या CTET दिसंबर अभ्यर्थियों, सभी को अब एक होना है और इस कुरीति के खिलाफ आवाज़ उठानी है, क्योंकि सरकार और शिक्षा विभाग की नीति है कि फूट डालो राज करो, पर अब अभ्यर्थियों में फूट नहीं पड़ने वाला। हमने कठिन प्रयास के बाद सभी अभ्यर्थियों को एक किया और जो अभ्यर्थी पहले से बीटेट CTET पास है, वो जो इंटरवेनर रखे हैं केस में, हम कहेंगे कि वो भी सरकार पर दबाव डाले कि जब इतनी सीटें खाली हैं और शिक्षा के निदेशक पैंतीस हज़ार सीटों की बात करते हैं तो सीट जोड़ा जाए और अभ्यर्थियों को मौका दिया जाए। हमारे तरफ से तो पक्ष मजबूत है और मौका मिलेगा, पर जो पहले से बीटेट CTET पास अभ्यर्थी इंटरवेनर को रखे हैं वो पैंतीस हज़ार सीट का मुद्दा ज़रूर रखें। आपको बता दें कि सीट जब बढ़ेगा तो सिर्फ CTET दिसंबर को ही नहीं, लाभ सभी को मिलेगा। ऐसे में अभ्यर्थी एक हो जाएं और शिक्षा विभाग के खिलाफ हम खड़े हों। हमारी लड़ाई अभ्यर्थी से नहीं, शिक्षा विभाग और सरकार से होनी चाहिए और बड़ी जीत जल्द ही हमें मिलने वाली है। ऐसे में अभ्यर्थियों को अब एकजुट रहना है। 21 सितंबर 2020 की सुनवाई आप देख लें। अभ्यर्थियों से निवेदन है कि एकजुटता का परिचय दें, क्योंकि आगे सुनवाई की तिथि बढ़ सकती है। आर्थिक रूप से एकजुट होने का वक्त है। 21 सितंबर की सुनवाई देखने के बाद अभ्यर्थी एक हो और आर्थिक रूप से केस को भी मजबूत करें। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, साथ देने के लिए। शिक्षा में सुधार हो, सभी के पास रोजगार हो।